अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊंगी मोगलाई चिकन करी। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए आधा किलो चिकन, 2 बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, तेल, 3 बड़े टमाटर पिसे हुए, 1 चम्मच मिर्ची पाउडर, 1 चम्मच garam masala, 2 चम्मच dhaniya powder, आधा चम्मच haldi powder, 2 चम्मच कश्मीरी मिर्ची पाउडर, आधा नींबू, 10 से 15 kaju, 1 वाटी बिरिस्ता। ये 2 कांदे में मैंने प्याज तलकर रखी थी। खड़े गरम मसाले में 2 दालचीनी, 3 छोटी इलायची, 4 लौंग, 10 से 15 काली मिरी, तेज़पत्ता। अब ये सारे मसाले मैं चिकन में डाल दूंगी। नींबू डालूंगी, अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मैंने इसमें नमक बताना भूल गई हूँ, इसमें अब मैं नमक ऐड करूँगी। नमक आप स्वाद के हिसाब से लें। हमारा मसाला मिल चुका है। अब इसे मैं आधे घंटे के लिए रख दूँगी। अब मैं ये बिरिस्ता पीस कर ले लूँगी। मैंने बिरिस्ता पीस कर निकाल दी हूँ। अब इसी जार में मैं kaju डालूँगी और पानी डालकर पीसूँगी। हमारा kaju और बिरिस्ता पीसकर तैयार हो चुका है। कढ़ाई को मैंने गैस पे रख दी हूँ। अब इसमें डालूंगी तेल। अब तेल हमारा गरम हो चुका है। अब मैं डालूंगी इसमें खड़े गरम मसाले। अब इसमें ऐड करूंगी चिकन। अब इसे 10 मिनट तक के भून लूँगी।
अब 10 मिनट हो चुका है चिकन को पकाकर। अब मैं इसमें डालूंगी पिसे हुए टमाटर। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 5 मिनट के लिए ढक्कन लगाकर पकाएंगे। अब हमारे 5 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें से ढक्कन हटाकर देखेंगे। माशाअल्लाह, अब ये आधा पक चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी पिसा हुआ ब्रिस्ता। अब इसे अच्छे से मिलाकर फिर से हम ढक्कन लगाकर 5 मिनट के लिए रख देंगे। अब हमारे 5 मिनट हो चुके हैं। अब मैं चिकन को चेक कर लूँगी। माशाअल्लाह, हमारे चिकन थोड़े गल गए हैं। अब मैं इसमें थोड़ा सा डालूंगी नमक, क्योंकि मैंने मसाले में सिर्फ नमक डाली थी। अब इसमें आधा चम्मच और नमक डालूंगी। अब इसमें डालूंगी kaju का पेस्ट। अब मैं इसे मिक्स कर लूँगी। फिर इसे 5 मिनट के लिए पका लूँगी। अब हम ढक्कन हटाकर देखेंगे। माशाल्लाह, हमारी करी तैयार हो चुकी है। अब हम गैस बंद करके इसे बाउल में निकाल लेंगे।
माशाअल्लाह हमारी मोगलाई चिकन करी तैयार हो चुकी है। वीडियो पसंद आए तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताना वीडियो कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।